हेलो दोस्तों, Vijay Academy में आपका स्वागत है और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ प्रैक्टिस सेट नंबर 11 पर। और अगर आपने अभी भी एमपी परीक्षा सफलता की ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल प्ले से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप के माध्यम से आप वर्ग एक में हिंदी, बायोलॉजी, कॉमर्स, इतिहास, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, पॉलिटिकल साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, गणित, भूगोल, इंग्लिश की टेस्ट सीरीज बाय कर सकते हैं। वर्ग दो में आप हिंदी, सामाजिक विज्ञान, गणित, अंग्रेजी विज्ञान की एमपी कांस्टेबल, एमपीएसआई की टेस्ट सीरीज बाय कर सकते हैं। जब भी आप टेस्ट सीरीज बाय करें इस कूपन कोड को जरूर लगाइए V I J J P B fifty, V J P B fifty से आपको पचास परसेंट की छूट मिलेगी। और ये कोड कुछ ही समय के लिए वैलिड है। अगर ये कोड एप्लीकेबल ना हो तो आप मुझसे व्हाट्सअप पे दूसरा कोड बुलवा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी क्लास। सभी लोग क्या करेंगे, प्रैक्टिस सेट नंबर इलेवन पे बात कर रहा हूँ, इसके अंदर और कंपलसरी पेपर पर है, इसके अंदर पचास क्वेश्चन है। और साथ ही साथ आप सभी क्या करेंगे, कमेंट करके भी उत्तर बता देंगे। और साथ ही साथ फाइनली आपके कितने मार्क्स आए हैं ये भी आप मुझे ज़रूर बताएंगे कि मुझे इस प्रैक्टिस सेट में इस क्वेश्चन है। अगर आपने इससे पहले के दस प्रैक्टिस सेट हो चुके हैं टोटल, अगर वो सॉल्व नहीं किए तो वो ज़रूर सॉल्व करें। आज ये ग्यारहवां प्रैक्टिस सेट है, प्रैक्टिस सेट इलेवन पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे बात कर लेते हैं। Question number first, fill in the blanks व्यक्ति को कर्तव्य विमूढ़ बना देती है। क्या कर्तव्य विमूढ़ व्यक्ति को बना देती है? दुविधा या सुविधा या विविधा या अभिधा। चलिए सेकंड टाइम अब मैं क्वेश्चन को रीड कर रहा हूँ, इसके बाद आपको इतनी देर में उत्तर बता देना है। क्वेश्चन नंबर वन पे फिल इन द ब्लैंक्स व्यक्ति को कर्तव्य विमूढ़ बना देती है। क्या व्यक्ति को कर्तव्य विमूढ़ बना देती है? तो इसका सही उत्तर है दुविधा। क्वेश्चन नंबर टू पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। व्याकरण की दृष्टि से ही क्या है? ये जो ही वर्ड है ये क्या है? ये क्रिया है, विशेषण है, सर्वनाम है, निपात है। क्वेश्चन नंबर टू पे बात कर रहा हूँ कि व्याकरण की दृष्टि से जो ही है ये क्या है? तो देखिए इसका सही उत्तर है ये एक ही जो है एक विशेषण है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। क्वेश्चन नंबर तीन पे बात कर रहा हूँ आपसे। बात तय थी लेकिन एन मौके पर उनके इनकार करने से सारा काम रुक गया। उपयुक्त के लिए आपको क्या करना है? मुहावरा मुहावरा बताना है। अक्ल पर पत्थर पड़ना, गुड़ का गोबर होना, कल पड़ना, खटाई में पड़ना। चलिए बात तय थी लेकिन एन मौके पर उनके इनकार करने से सारा काम रुक गया। इसके लिए आपको जो बताना है कि परफेक्ट मुहावरा कौन सा होगा, तो इसका सही उत्तर है गुड़ का गोबर हो जाना। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। भोजन फिल इन द ब्लैंक्स भूख मिटती है। वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए कौन सा चिन्ह आएगा या अप्रोप्रिएट वर्ड कौन सा आएगा ये आपको बताना है। को से या की से या से से या पर से।
भोजन रिक्त स्थान से भूख मिटती है, तो देखिए भोजन से भूख मिटती है, तो ये सही उत्तर है बिल्कुल। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे, फिल इन द ब्लैंक्स पे देखिए मैंने एक वीडियो भी बनाया जो आपका वर्ग एक का टॉपिक है, फिल इन द ब्लैंक्स, उसके ऊपर पूरा एक वीडियो बनाया है और उसके अंदर सौ एम सी क्यू पूरे पढ़ा है मैंने आपको, सौ एम सी क्यू। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर वो वीडियो देख ले, आपको मेरे वीडियो सेक्शन में वो वीडियो मिल जाएगा। और साथ ही साथ वर्ग एक का हम पूरा सिलेबस कवर कर रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। पतन नहीं रिक्त स्थान बनूंगा, शांति नहीं तूफान बनूंगा, संतान उत्थान इंसान और भगवान। पतन नहीं फिल इन द ब्लैंक्स बनूंगा, शांति नहीं तूफान बनूंगा। क्वेश्चन नंबर फाइव पे बात कर रहा हूँ तो देखिए पतन नहीं उत्थान बनूंगा, शांति नहीं तूफान बनूंगा। हाँ, कॉमर्स वाले स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये जो आपका कॉम्बो का प्राइस है अब बढ़ चुका है, अब ये बाईस सौ पचास हो चुका है। और अगर आप प्रैक्टिस सेट बाय करना चाहते हैं तो इसका टू फिफ्टी है, अकाउंट का सात सौ पचास है और मैनेजमेंट दो सौ पचास है। ये जो कॉम्बो है, कॉम्बो के अंदर ये प्रैक्टिस सेट भी इंक्लूड है, अकाउंट भी है और मैनेजमेंट भी है। मतलब आपको बाईस सौ पचास में प्रैक्टिस सेट, अकाउंट, मैनेजमेंट सभी मिल जाएगा। अगर आप ये बाय करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पे मुझे यस कॉमर्स लिख दीजिए तो मैं आपको लिंक भेज दूंगा, आप उस पर जाकर पेमेंट कर सकते हैं। और हमारी कॉस्ट अकाउंट पे क्लासेस चल रही है, साथ ही साथ आपकी जो बिजनेस सर्विस मैनेजमेंट में यूनिट है उस पर हमारा सिलेबस चल रहा है और दो प्रैक्टिस सेट अभी तक हो चुके हैं। चलिए बात करते हैं आगे आपसे। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे मैं बात कर रहा हूँ। चालक की एक गलती की जान जा सकती है, इसे हटा दीजिए। चालक की, तो देखिए फिल इन द ब्लैंक्स होगा, सभी, बहुतों, अनेक या ज़्यादा की। चालक की गलती से रिक्त स्थान की जान जा सकती है, वहाँ पर रिक्त स्थान लगाइए आप, ठीक है। चालक की गलती से जान जा सकती है। क्वेश्चन नंबर छः पे बात कर रहा हूँ तो देखिए चालक की गलती से अनेक की जान जा सकती है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है कि शुद्ध वाक्य कौन सा, यह आपको पहचानना है। मुझे घर जाना है, मैंने घर जाना है, मुझको घर जाना है या मेरे को घर जाना है। कौन सा वाक्य जो है वो शुद्ध वाक्य, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन पे बात कर रहा हूँ तो देखिए मुझे घर जाना है, बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। देखिए मैं पहली बार में क्वेश्चन रीड करता हूँ, सेकंड बार में उसका आंसर बताता हूँ। जब मैं हाईलाइट करता हूँ तो आप उस, जब मैं हाईलाइट करूँ तब तक अगर आप सॉल्व नहीं कर पाएँ तो आप वीडियो को रोक लें। क्वेश्चन एट, उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग, विकसे संत सरोज सब हर से लोचन भ्रंग। आपको क्या पहचानना है, आपको उपयुक्त अलंकार कौन सा होगा ये आपको बताना है। इसमें उपमा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है, श्लेष अलंकार है या रूपक अलंकार है। चलिए आपने सॉल्व कर लिया होगा। उदितगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग, विकसे संत सरोज सब हर से लोचन भ्रंग। अब प्रयुक्त अलंकार क्या है, तो देखिए जो इसके अंदर आएगा रूपक अलंकार। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर।
रस कितने प्रकार के होते हैं? तीन के होते हैं, सात के होते हैं, आठ के होते हैं, नौ के होते हैं। क्या करना है आपको? रस के प्रकार बताना है। रस के प्रकार है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे बात कर रहा हूँ। तो देखिए नौ है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। क्वेश्चन टेन, निम्नलिखित में से कौन सा विशिष्ट गुण शिक्षक को शिक्षक को प्रेरणा का स्रोत बनाने बनने में सहायक है? व्यवहार कुशलता, उत्तम शिक्षण विधियों का ज्ञान, प्रभावशाली व्यक्तित्व, शैक्षिक और सहशैक्षिक क्रियाओं में रुचि। क्या हो रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा विशेष गुण है जो शिक्षक को प्रेरणा का स्रोत बनने में सहायक करेगा? ठीक है, आपको हिंदी की जो पेडागोजी होती है, ये क्वेश्चन उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन लिया है मैंने कि कहीं ना कहीं इस टाइप के भी क्वेश्चन कुछ एग्जाम में मैंने देखे हैं कि पूछे जा रहे हैं। एक आधी क्वेश्चन तो बिल्कुल मैंने यहाँ पर रखा है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है आपने सॉल्व कर लिया होगा, प्रभावशाली व्यक्तित्व। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। ये आप बिल्कुल ध्यान में रखिए, ये फिर प्राइस थोड़े दिन बाद फिर बढ़ जाएगा, बीस बीस तारीख से ये प्राइस फिर बढ़ जाएगा, तो आप बिल्कुल ध्यान रखिए, बढ़कर ये इससे बढ़ जाएगा, बिल्कुल ध्यान में रखिए। चलिए अब यहाँ पर आपको क्या क्या क्वेश्चन इलेवन क्या दे रखा है, डायरेक्शन दे रखा है आपको इलेवन और ट्वेल्व के लिए। Find out the word which is spell correctly, मतलब आपकी कौन सी ऐसी स्पेलिंग है जो करेक्ट लिखी है, ये आपको फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन इलेवन और ट्वेल्व के लिए डायरेक्शन आपको दे रखा है। अब मैं जो बात कर रहा हूँ क्वेश्चन इलेवन पे बात कर रहा हूँ। देखिए अब यहाँ पर चलिए आपने सॉल्व कर लिया होगा, अब मैं इसका उत्तर बता देता हूँ डायरेक्ट किसकी स्पेलिंग जो लिखी है वो बिल्कुल करेक्ट लिखी है। तो देखिए रेफ्रिजरेटर के ये जो लिखा है ये स्पेलिंग करेक्ट है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को आप देख लीजिए और कौन सी आपके हिसाब से स्पेलिंग करेक्ट होगी। रेफ्रिजरेटर मतलब जो फ्रिज होता है आपका उसे कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेल्व पे बात कर रहा हूँ मैं, कौन सी स्पेलिंग है जो आपको लगता है स्पेल करेक्टली मतलब स्पेलिंग है। तो चलिए मैं इसका उत्तर बता रहा हूँ, इसका सही उत्तर है ओबेसन, मतलब क्या होता है जुनून, पैशन वर्ड भी इसके लिए उपयोग किया जाता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। अब आपको क्या करना है, ये जो डायरेक्शन है तेरह और चौदह के लिए क्या कर रहा है, ये बोल रहा है कि भैया कौन सी स्पेलिंग है जो रॉन्ग लिखी है, ठीक है, वो आपको फाइंड आउट करना है। चलिए आप वीडियो को रोक लीजिए और सॉल्व कर लीजिए। वहाँ पर कौन सी सही लिखी थी ये पहचानना है, यहाँ ये पहचानना है कि कौन सी भैया स्पेलिंग जो है वो रॉन्ग है, मतलब गलत लिखी हुई है, ठीक है, ये आपको फाइंड आउट करना है। कौन सी स्पेलिंग रॉन्ग है आपने सॉल्व कर लिया होगा। चलिए मैं इसका उत्तर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर तेरह पे बात कर रहे हैं, तो देखिए जो स्पेलिंग रॉन्ग लिखी है वो लिखी है ये वाली अपोलॉजी। जो अपोलॉजी की अगर आप स्पेलिंग देखेंगे तो उसके अंदर से एक पी हट जाता है, ये बिल्कुल आप ध्यान में रखेंगे। अपोलॉजी मतलब किसी से क्षमा याचना करते हैं उसे कहा जाता है अपोलॉजी, ठीक है। अफेक्शन मतलब का अफेक्शन का मतलब क्या हो जाता है, किसी से आप प्रेम स्नेह के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है अफेक्शन, नोट करते चलें आप। अपोलॉजी मतलब क्षमा याचना, अफेक्शन मतलब किसी से प्रेम स्नेह अनुराग की स्थिति, उसके लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। एम्बिशन आप सभी को पता है, आप में कुछ महत्वाकांक्षा, कुछ ज़्यादा करने की इच्छा, उसको आप बोल सकते हैं महत्वाकांक्षा या यश पाने की इच्छा हो, इसके लिए एम्बिशन वर्ड का उपयोग किया जाता है। चलिए बात करते हैं, इस पर नोट कर रहे होंगे आप, वीडियो को रोक कर नोट करते चलें।
एपेटाइट, इसका मतलब एपेटाइट मतलब क्या होता है, जब आपकी कोई खाने या पीने की कोई चीज़ जब इच्छा होती है उसके लिए वर्ड मेनली यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। क्वेश्चन नंबर चौदह, चलिए अब आपने सॉल्व कर लिया होगा कि कौन सी स्पेलिंग रॉन्ग है, आपको मैं टाइम देता हूँ। चलिए अब मैं जब तक आपको पहले देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम ए पे, पेक्यूलर। इसका मतलब क्या था, कोई चीज़ बहुत अजीब है या बेढंग है या विचित्र टाइप की है, तब उसके लिए इस वर्ड का उपयोग किया जाता है। परसीवियर, इसका मतलब क्या होता है, किसी भी चीज़ का मतलब जैसे आप कुछ आप कंटिन्यूसली एफर्ट कर रहे हैं, कंटिन्यूस आप प्रयास कर रहे हैं, उसके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है। प्रॉफिटेबल आप सभी को पता है, जब लाभदायक चीज़ हो उसके लिए ये वर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है। डी बात पे बात करते हैं परस्पिरेशन। परस्पिरेशन मतलब क्या होता है, परस्पिरेशन मतलब होता है कि जैसे कई बार आपको जो पसीना वसीना आ जाता है उसके लिए वर्ड यूज़ है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, रॉन्ग को फाइंड आउट करना है। तो रॉन्ग, रॉन्ग क्या है, रॉन्ग जो है वो क्या है, ये परस्पिरेशन, क्योंकि इसकी स्पेलिंग जो है वो गलत है। तो इसके लिए आप क्या लिखते हैं, इसके लिए आ, जा, आ जाएगा परस्पायर, पी ई आर, नोट करते जाए, एस पी I R E, ये ई है, ठीक है, नोट कर लेना। परस्पायर मतलब पसीना आना, तो ये जो है रॉन्ग स्पेल है। नोट कर लिया होगा आपने, सारे के सारे वर्ड मैंने आपको बता दिया, उसको नोट करते चलना, रिपीट हो जाते हैं वर्ड, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ नोट करने का। P E R S P I R E, perspire, ठीक है। हम मैंने आपको शुरू से बताया कि हम जो जो है हम इंग्लिश और आपका जो रीजनिंग वाला पोर्शन है ये हमेशा ही थोड़ा टाइम लेके पढ़ते हैं ताकि जो स्टूडेंट है वो आसानी से सॉल्व कर पाए सभी स्टूडेंट। लेकिन जो आपका हिंदी और जीके और साथ ही साथ आपका पेडोगॉजी, उस सब्जेक्ट को हम क्या करते हैं, फास्ट पढ़ते हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको प्रॉपरली टाइम देता हूँ कि आप सॉल्व कर पाए, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट आपका ही है, ठीक है, आपकी ही प्रैक्टिस कराना है हमें। तो ये हम इसके लिए क्या रखते हैं, थोड़ा ज़्यादा टाइम रखते हैं, बाकी जो तीन बच जाते हैं सब्जेक्ट उनके लिए कम टाइम रखते हैं। चलिए आपको जो डायरेक्शन दिया क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए दिया है, क्या बोल रहा है आपको, opposite in the meaning of the word, choose the word which is opposite in the meaning of the word, मतलब आपको इसका अपोजिट ढूंढना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे सेटल्ड का अपोजिट क्या होगा, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम सेटल का मतलब क्या होता है। जब आप देखिए सेटल, देखिए आपने ज़्यादातर वर्ड को उपयोग करा होगा कि अरे यार मैं अपनी लाइफ में बस सेटल होना चाहता हूँ, या मैं अब, अब मैं सेटल हो गया हूँ, ठीक है। मतलब आप क्या हो चुके हैं, आप बिल्कुल निश्चित हो चुका है सारी चीज़ें, अब कुछ भी कोई परिवर्तन लगभग लगभग नहीं होना, सब कुछ ठीक चल रहा है, प्रॉपर चल रहा है, उसके लिए आप वर्ड उपयोग करते हैं सेटल। जहाँ आप कुछ परिवर्तन सामान्यतः नहीं होना है, मतलब चीज़ें फिक्स हो चुकी है। जैसे मान लीजिए आपकी जॉब लग गई है, अब आपकी शादी हो गई है, आपने आपका जो भी आपके टारगेट थे वो अचीव कर लिया, तो आप बोलते हो भाई मेरी लाइफ सेटल हो गई है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पॉइंट पे, डिसलोकेटेड। आपने सॉल्व कर लिया होगा, मैं इसका उत्तर भी बता दूंगा आपको।
डिसलोकेटेड देखिए यहाँ पे क्या हर चीज़ निश्चित हो गई। अब डिसलोकेटेड मतलब क्या होता है कि भैया अब आप लोकेट मतलब क्या होती है, कोई भी चीज़ स्थित है, एक जगह स्थित है, तो डिसलोकेट मतलब जो स्थित नहीं है या अवस्थित, ठीक है, तो ये डिसलोकेट हो जाता है। अनप्रेसिडेंटेड, ये वर्ड का मतलब क्या होता है, जैसा कि मतलब अनप्रेसिडेंटेड मतलब क्या होता है कि जैसा पहले कभी ना हुआ हो, ठीक है, मतलब इससे पहले ऐसा कभी ना हुआ हो। इररिलेवेंट, इररिलेवेंट मतलब कोई भी चीज़ जो आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है या असंगत है, अप्रासंगिक है, आपके लिए यूजफुल नहीं है, तो इररिलेवेंट वर्ड का उपयोग किया जाता है। नोट कर रहे होंगे आप। अनफाउंडेड मतलब जब आपको क्या हो, कोई भी चीज़ है जो कि मतलब आपके लिए निर्मूल्य, मतलब उसका कोई मतलब उपयोग की नहीं हो, अनफाउंडेड या निराधार हो, निर्मूल्य हो, ये इस तरह के लिए इसके लिए जो वर्ड यूज़ किया जाता है अनफाउंडेड यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आपको देखिए पंद्रह का जो आपने सॉल्व कर लिया होगा तो उत्तर क्या है इसका, सेटल्ड का, भैया सेटल मतलब सब चीज़ें स्थित हो गई तो डिसलोकेटेड। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पर, नोट कर लेना जो भी मैं आपको पॉइंट बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर सोलह थोड़ा सा आपके ऊपर बेसिस पर है, बड़ा ही सरल क्वेश्चन है सोलह। What are the cause of falling standard of English teachers in India, क्या कारण है जिसके कारण भारत में अंग्रेजी जो देखिए falling standard of English teacher in India, कि भारत में जो इंग्लिश के टीचर है उनका जो स्टैंडर्ड है वो गिर रहा है। तो अब देखिए ऑप्शन फर्स्ट क्या बोल रहा है, पुअर एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, मतलब जो उनका शैक्षणिक योग्यता होती है वो पुअर लेवल के या sub standard quality of teacher education, या ओवरलोड ऑफ वर्क है, मतलब उनके प्रकार का भार ज़्यादा है, या ऑल ऑफ द मतलब उपरोक्त तो सभी पॉइंट आपको लगता है कि सही है। What are the cause of falling standard of English teacher in India, तो ये सभी कारण है, तो इसका जो उत्तर हो जाएगा डी। इस बार दोनों नए टाइप के मैंने क्वेश्चन लिए हैं, एक तो क्वेश्चन नंबर सोलह और हिंदी में जो क्वेश्चन नंबर टेन था, ठीक है, ये मैंने इसलिए लिए ताकि आपको किसी भी तरह के प्रश्न पूछे आप तैयार रहें। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। The mother tongue as English is taught by translation, substitution, direct method और बाइलिंगुअल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे बात करें, the mother tongue as English is taught by. चलिए तो देखिए आप ट्रांसलेशन का मतलब आप सभी को पता है, कुछ भी चीज़ को आप अनुवाद वगैरह करते हैं उसके लिए आप ट्रांसलेशन वर्ड का उपयोग करते हैं। सब्स्टिट्यूशन का मतलब होता है कि एक की जगह कोई दूसरी चीज़ आप यूज़ कर रहे हैं, सब्स्टिट्यूशन मतलब उसको हिंदी में क्या बोलते हैं, इसको हिंदी में प्रतिस्थापन वर्ड लगभग इसके लिए यूज़ किया जाता है, सब्स्टिट्यूशन। मतलब मान लीजिए फॉर इसका एग्जांपल कैसे होता है, आप मतलब चाय और कॉफ़ी दो ऑप्शन है तो आप बोलते हैं चलिए चाय नहीं तो मुझे कॉफ़ी ही चल जाएगी, तो आप इसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं सब्स्टिट्यूट। जैसे भैया कोका कोला नहीं है तो आप बोलते हैं थम्स अप चल जाएगी, तो आप इसके लिए जो वर्ड यूज़ होता है प्रतिस्थापन, मतलब इसकी ये ना हो तो ये चल जाएगा। एक डायरेक्ट मेथड होती है और एक बाइलिंगुअल मतलब द्विभाषी है या दो भाषाएं, ठीक है। तो देखिए क्या क्या हो रहा है, the mother tongue as English is taught by, तो किसके द्वारा सिखाई जाएगी मातृभाषा, तो डायरेक्ट मेथड से सिखा दी जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पे। The method of teaching is based on, जो टीचिंग की मेथड है वो किस पे बेस्ड होती है, ऑब्जेक्टिव पे होती है, कंटेंट पे होती है, कंटेंट पे होती है, टीचर पे होती है, लर्नर पे होती है। मतलब लर्नर मतलब सीखने वाला। The method of teaching is based on किसके ऊपर आधारित होती है, जो टीचिंग की मेथड है वो आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर अठारह पे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपने सॉल्व कर लिया होगा, मैं इसका उत्तर आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए जो टीचिंग की मेथड होती है वो मेनली जो बेस्ड होती है कंटेंट पर, ठीक है। और हम आपसे हमेशा यही कहते भी हैं कि आप हमेशा डिटेल में पढ़ें, जब आप डिटेल में पढ़ेंगे तो आप ऑब्जेक्टिव आसानी से बना लेंगे। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर। चलिए अब यहाँ फास्ट पढ़ेंगे, अब आप जल्दी उत्तर दीजिएगा। मैं इसलिए बोलता हूँ जल्दी उत्तर दीजिए, नहीं तो आप सोचते रहे और तब तक क्या हो मैं आंसर बता दूँ, क्योंकि प्रैक्टिस सेट आपका है तो तैयारी मतलब आपको ही करनी है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह क्या बोल रहा है? सबसे बड़ा ग्रह कहाँ का? सौरमंडल का। बुध है, शुक्र है, बृहस्पति है, पृथ्वी है। तो सौरमंडल का जो सबसे बड़ा ग्रह है, देखिए मैं जीएस पे वीडियो लाया हूँ, वो देख लीजिए, वहाँ भी क्वेश्चन आए हैं इस टाइप के। तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति। इतिहास, भूगोल, संविधान सब पे मैंने वीडियो डाले हुए, ये ध्यान रखिएगा आप। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस पे बात कर रहे हैं। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? किसकी पूछ रहा है? स्थलीय सीमा की पूछ रहा है। किसकी पूछ रहा है? भारत की पूछ रहा है। इकसठ सौ किलोमीटर है, सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट फाइव किलोमीटर है, बारह सौ किलोमीटर है, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई आपसे पूछ रहा है कि कितनी है। क्वेश्चन ट्वेंटी पे बात कर रहा हूँ। तो देखिए भारत की जो स्थलीय सीमा की कुल लंबाई की बात करें तो पंद्रह दो सौ किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर बात कर रहा हूँ, किसकी बोल रहा है? भारत की बोल रहा है। उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर है, तीन हज़ार एक सौ चौबीस किलोमीटर, तीन हज़ार चार सौ बारह किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण मतलब ऊपर से नीचे तक की भारत की लंबाई आपको बताना। क्वेश्चन ट्वेंटी वन पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। तो भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पर। लाइक नहीं किया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम आपके लिए ग्यारहवां प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। इससे पहले कि अगर आपने दस प्रैक्टिस सेट सॉल्व नहीं किए तो वो भी सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह बाईस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। निम्नलिखित में से कौन सा नगर कर्क रेखा के, कर्क रेखा किन राज्यों से निकलती है? अगर आपने मेरे जीएस वाले वीडियो देखे तो वहाँ मैंने काफ़ी बार क्वेश्चन लिया है। कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर अवस्थित है अगरतला है, गांधीनगर है, जबलपुर है, उज्जैन है। देखिए अब यहाँ पर देखिए कई बार राज्य पूछता था, इस बार उसने क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नगर कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर है, मतलब सबसे नियरेस्ट दूरी पर है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन बाईस पे बात कर रहा हूँ, तो इसका सही उत्तर है अगरतला। अगरतला कौन से स्टेट में आता है, ये आपको आज होमवर्क का क्वेश्चन है, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर।
बुध सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लगाता है? क्या है जो बुध ग्रह है वो सूर्य का चक्कर लगाने में कितना समय लगाता है? 88 दिन लेता है, 76 दिन लेता है, 80 दिन लेता है या 56 दिन लेता है? सूर्य का चक्कर कौन लगा रहा है? बुध लगा रहा है। क्वेश्चन नंबर तेईस पे मैं आपसे बात कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड पे तो देखिए अट्ठासी दिन लेता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे, कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट का है? यहाँ पे क्या बोल रहा है, सबसे पास का ग्रह कौन सा है? हेलो, यस, देखिए सबसे पहले तो क्या बोल रहा है कि सूर्य के सबसे निकट का, सबसे पास का ग्रह आपसे पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर चौबीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे, सबके पास का ग्रह कौन सा है? तो ये देखिए, ये है बुध है। ग्रहों की क्या दिशा है, कौन सा सबसे बड़ा है, कौन सा चमकीला तारा है, किसे शिफ्टर कहा जाता है, ये सभी क्वेश्चन आईएमपी है, आप जरूर रीड करें। क्वेश्चन नंबर पच्चीस पर बात कर रहा हूँ, पानी का अधिकतम घनत्व कितना है? पानी का घनत्व पूछ रहा है आपसे अधिकतम, क्वेश्चन आता है ये, इंपॉर्टेंट लगा लीजिए इसे। चार डिग्री सेल्सियस पर, चार डिग्री केल्विन पर, चार डिग्री फ़ारेनहाइट पर, माइनस फोर डिग्री सेल्सियस पर। पानी का अधिकतम घनत्व कितना है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। क्वेश्चन पच्चीस, चलिए आपने सॉल्व कर लिया होगा, मैं इसका उत्तर दूँ चार डिग्री सेल्सियस। मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लेना, कहीं एग्जाम में पूछा गया ये प्रश्न है, इसको आप क्या करेंगे, मोस्ट टाइम पे लगाएंगे। आता है क्वेश्चन, कई बार आ चुका है, बिल्कुल ध्यान में रखिए। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस पे आपसे बात कर रहा हूँ, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। ये बोल रहे हैं कि अगर वस्तु की मात्रा बदलने पर भी क्या अपरिवर्तित रहेगा, आयतन रहेगा, भार रहेगा, द्रव्यमान रहेगा, घनत्व रहेगा। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। क्वेश्चन छब्बीस पे बात कर रहा हूँ, तो देखिए क्या अपरिवर्तित रहेगा, जो घनत्व होता है वो अपरिवर्तित रहेगा, मतलब कोई भी उसमें चेंज नहीं होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे, समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? इस क्वेश्चन को मोस्ट टाइम पे लगाइए, कई एग्जाम में पूछा गया है। इस क्वेश्चन को आईएमपी लगा लेना, जब भी साइंस का क्वेश्चन आता है ये क्वेश्चन इस तरह के वो पूछते हैं, जनरली रिपीटेटिव क्वेश्चन है ये। समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? एक बटे दो, एक बटे दस, एक बटे दो, एक बटे दस, एक बटे छः, एक बटे चार। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस सॉल्व कर लिया होगा आपने, कितना भाग ऊपर रहता है, तो देखिए जो मतलब वन बाय टेन भाग ऊपर सतह पर, समुद्र की सतह से ऊपर रहता है, वन बाय टेन। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पर। बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक क्या होता है, यहाँ देखिए, यहाँ ध्यान दीजिएगा, घट जाता है। दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक बढ़ जाता है। दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक पहले तो घटता है फिर बाद में बढ़ता है। दाब और गलनांक में कोई संबंध ही नहीं है, ठीक है, ये बोल रहा है आपसे।
बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? क्वेश्चन अट्ठाईस पर बात कर रहा हूँ। तो देखिए जो दाब अधिक होने से बर्फ का जो गलनांक है वो क्या होता है, घट जाता है। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे। अब यहाँ पे फिर हम स्लो पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पर आपको लगता है टाइम, ठीक है। अब आपका जो पोर्शन आ जाता है रीजनिंग वाला आ जाता है, तार्किक एवं आंकिक योग्यता वाला, रीजनिंग प्लस वाला क्वांटिटिव वाला आ जाता है पोर्शन। तो अब यहाँ पे हम फिर क्या करेंगे, स्लो पढ़ेंगे। चलिए सबसे पहले तो क्या बोल रहा है, डायरेक्शन क्या दे रखा है, प्रश्न क्या उनतीस और तीस, मतलब दो प्रश्नों के लिए डायरेक्शन है। नीचे दिए गए प्रश्नों में संख्याओं को एक निश्चित पैटर्न पर दिया गया है, उसमें जो लुप्त संख्या है वो आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। लुप्त कहाँ है, यहाँ है। अब आपको ये पैटर्न समझना है, आप सॉल्व कर लीजिए, आप वीडियो को यहाँ रोक लीजिए और सॉल्व कर लीजिए। चलिए अब देखिए यहाँ पर सोलह और बारह और यहाँ पर तीन आ रहा है, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है सॉल्व होगा वो कैसे होगा ये मैं बता दूँ। चौवालीस अट्ठाईस है और ये आपने सॉल्व कर लिया होगा, मैं इसकी बात करता हूँ। देखिए यहाँ क्या हो रहा है, इसको पहले तो जोड़ा जा रहा है। चलिए मैंने इसका सॉल्यूशन बनवाया ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। चलिए हट चुका, कोई बात नहीं, कई बार स्लाइड हट जाती है, इनविजिबल हो जाती है। देखिए यहाँ पर क्या हो जाता है, देखिए जो सोलह है, सोलह और जो बारह है, इनको क्या करेंगे आप, जोड़ लेंगे, ठीक है। तो सोलह और बारह कितना हो जाएगा, एक मिनट, ये अट्ठाईस हो जाएगा, ट्वेंटी एट हो जाएगा, ठीक है। इस ट्वेंटी एट को आपको क्या करना है, नाइन से डिवाइड करेंगे आप, तो कितनी बार चला जाएगा भाग, तीन बार। बस इसी पैटर्न पे आपको क्या करना है, फोर्टी फोर और इसको भी जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो चालीस और साठ और बहत्तर आ जाएगा। फिर इस बहत्तर को आप नौ से भाग दे देंगे, कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो अब आपको जो अगला करना है, चौंसठ और तिरपन को ऐड कर लेना है। कितना है, चौपन और एक मिनट, कितना है, चौंसठ और चौंसठ है और तिरपन है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा और ग्यारह हो जाएगा, एक सौ सत्रह हो जाएगा। एक सौ सत्रह को फिर आप डिवाइड करेंगे किससे, नौ से, तो दस बार में नब्बे और नौ तिया सत्ताईस, मतलब कि तेरह बार। तो ये जो हमारा आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। चलिए तो अब ऑप्शन देखते हैं कौन सा सही है। एक मिनट, ऑप्शन आपको मैंने शायद दिखाने से रह गए, चलिए कोई बात नहीं, मैंने पहले ही सॉल्व कर दिया। ऑप्शन था तो ऑप्शन जो बी है ये हमारा आंसर हो जाएगा। इस ऑप्शन के बाद सॉल्यूशन रखा है स्लाइड में। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस था, ये सॉल्यूशन है। बिल्कुल देखिए ये क्या करा, चूंकि प्रत्येक चित्र ऊपर दिए गए दोनों संख्याओं के योग से नौ को भाग देकर नीचे लिखा जाता है। यहाँ इन्होंने इस तरह से कैलकुलेट किया, इन दोनों का टोटल किया, एक सौ सत्रह आया ये, फिर उस एक सौ सत्रह को नाइन से डिवाइड करा तो थर्टीन आ गया। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर, ये आप ध्यान रखिए ये प्राइस फिर बढ़ जाएगा बीस तारीख से, बीस तारीख लास्ट डेट है, उसके बाद ये बढ़ जाएगा प्राइस।
चलिए अब क्वेश्चन नंबर तीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। ये क्या बोल रहा है भैया, देखिए ये आपको इस तरह से चल रहा है ये, ठीक है, क्लॉकवाइज। अब यहाँ पर बोल रहा है क्या आएगा भैया, ये जो क्वेश्चन मार्क दिया है, ठीक है। चलिए ऑप्शन देख लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर सबसे पहले तीस पे बात कर रहा हूँ, ये रहा देखिए, इकतालीस है, चौंसठ है, पे, पे, पैंतीस है और इकसठ है। चलिए आप यहाँ वीडियो को रोक लीजिए अगर सॉल्व नहीं किया है तो। अब मैं इसका सॉल्यूशन बता रहा हूँ आपको। वन का मल्टीप्लाई करिए आप कितनी बार, तीन बार, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, वन ही आ जाएगा। दो का करिए तीन बार, दो, दो दूनी चार और चार दूनी आठ हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आठ, ठीक है। ये तीन का गुणा कर रहे हैं तो देखिए तीन तिया नौ और तीन तिया सत्ताईस, ठीक है। अब क्या आ जाएगा चार, यहाँ जो आया, यहाँ जो मिसिंग है वो क्या है, फोर है, मिसिंग क्या है फोर, तो चार गुणित चार और फिर चार तो सोलह, और सोलह, सोलह दूना बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस और सोलह चौक चौंसठ, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, ये इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये भी नोट कर लेना जिन्हें भी ना समझ में आया हो, बाकी क्वेश्चन इजी था ये तो। चलिए उससे पहले वाला क्वेश्चन जरूर टफ था पर ये इजी था। ये देखिए घड़ी की सुई में क्लॉकवाइज, ये देखिए घन होता है, ठीक है, मैंने आपको बता दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस पे बात कर रहे हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर इकतीस, ये क्वेश्चन पहले भी मेरे अगर आप सारे प्रैक्टिस सेट सॉल्व करे होंगे तो आपने देखा होगा इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी आया है। एक से दस तक प्रैक्टिस सेट हो गए हैं, अगर आपने वो सॉल्व नहीं किए तो सॉल्व कर लीजिए। देखिए प्लस को क्या बोल रहा है, माइनस, माइनस का अर्थ गुणा है और गुणा का अर्थ भाग है और भाग का अर्थ है प्लस, तो क्या करना है। चलिए यहाँ पर सबसे पहले तो आपको मैंने कौन से बताया, हमेशा और हमेशा जो है बोर्ड मास वाला, ठीक है, क्या है बोर्ड मास वाला। अब देखिए यहाँ बोर्ड मास के पूरे तो फॉर्मूले की जरूरत ही नहीं है, इन दो को तो हटा देते हैं हम। इसका मतलब होता है डिवाइड मतलब भाग देना, इसका मतलब होता है मल्टीप्लाई, इसका मतलब होता है ऐड करना और इसका मतलब होता है सब्ट्रैक्ट करना मतलब घटा देना, भाग देना, गुणा करना, जोड़ना और घटा देना, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम जो संख्या लिखी उसके सामने उसका चिन्ह लगाते जाएंगे। देखिए गुणा है, कहाँ लिखा है गुणा, ये गुणा, गुणा का अर्थ क्या होता है भाग देना है, मतलब यहाँ भाग दे देंगे, ठीक है। भाग का अर्थ क्या होता है प्लस, यहाँ प्लस का साइन लगा देंगे। प्लस का अर्थ क्या होता है माइनस, यहाँ माइनस लगा देंगे। और माइनस का जो अर्थ है वो क्या है, ये देखिए यहाँ देखिए इतने में माइनस का अर्थ क्या है गुणा, तो यहाँ क्या करेंगे माइनस का अर्थ गुणा लगा देंगे। अब इस बोर्ड मार्क्स पर देंगे डिवाइड, सबसे पहले क्या करेंगे हम ये डिवाइड करेंगे। तो देखिए पंद्रह को पाँच से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। फिर क्या करें डिवाइड का मल्टीप्लाई, ठीक है।
चलिए अब क्या करना है, यहाँ पर आपने डिवाइड कर दिया। अब अगला क्या करना, मल्टीप्लाई। एक मिनट, अब हम बाकी का हमारा क्वेश्चन उतार लेते हैं पहले तो। देखिए जिन भी स्टूडेंट को लग रहा है कि भैया टाइम लग रहा है, वो आप क्या करें, आप वीडियो को आगे बढ़ा लें और सॉल्व कर लीजिए, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, डिवाइड के बाद क्या हो गया, मल्टीप्लाई करना है। तो ये मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, पंद्रह, ठीक है। मल्टीप्लाई के बाद क्या करना है, एट करने का बोल रहा है, देखिए थर्ड पॉइंट, तो ये कितना हो जाएगा, तेरह। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट मतलब कि माइनस करना, तो प्लस माइनस माइनस चिन्ह बड़ी संख्या का, तो माइनस दो आ जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं कौन सा ऑप्शन ठीक है, चौबीस नहीं है, अरे यहाँ पर माइनस लगाने से रह गया होगा स्लाइड बनाते समय, तो ये है। तो आज जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन। चलिए ये चिन्ह वगैरह सब चेंज करना सीख गए होंगे आप। इस टाइप का क्वेश्चन हर एग्जाम में आ रहा है, क्योंकि ये बोर्ड मार्क्स के कॉन्सेप्ट भी आपके चेक हो जाता है और रीजनिंग का क्वेश्चन भी आपसे चेक हो जाता है। तो ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो बिल्कुल ये सॉल्यूशन है आपके पास, आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। चलिए ये बिल्कुल ध्यान रखिए, बाईस सौ पचास से बढ़ जाएगा बीस तारीख से फिर प्राइस। तो जो भी लोग बाय करना चाहते हैं वो आप मुझे व्हाट्सअप पर भी लिख सकते हैं, यस कॉमर्स। चलिए ये देखिए यहाँ पर सॉल्यूशन अवेलेबल है, यही है देखिए ये था, इन्हें चिन्हों में बदल दिया, उसके बाद ये इस तरह से, और ये माइनस टू ही आया रखा है, देखिए बिल्कुल। चलिए वीडियो को रोक कर नोट कर लेना आप। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। ए और बी की आयु छः अनुपात पाँच में तथा उनकी आयु का योग चौवालीस वर्ष है। देखिए आयु, आयु का अनुपात की बात करें तो कितना बात कर रहा है, सिक्स अनुपात फाइव, और ये दोनों का टोटल की बात करें तो चौबीस वर्ष है। ये बोल रहा है कि आठ वर्ष बाद आयु का नया अनुपात आपको बता देना है, मतलब आठ साल बाद इनकी आयु का जो रेशो है, आज जो आज क्या है सिक्स पॉइंट फाइव है, बाद में आठ साल बाद क्या हो जाएगा ये आपको बता देना है। चलिए ऑप्शन में आपको पढ़ देता हूँ, सात अनुपात छः, छः अनुपात पाँच, चार अनुपात तीन, आठ अनुपात सात। क्वेश्चन बत्तीस पे बात कर रहा हूँ, ए और बी की आयु छः अनुपात पाँच के अनुपात में तथा उनकी आयु का योग चौवालीस है, आठ वर्ष के बाद आयु का अनुपात क्या होगा ये बताएं। चलिए आप सॉल्यूशन पे बात करते हैं, ठीक है, आपने सॉल्व कर लिया होगा। देखिए चलिए ए और बी की आयु कितनी है, छः अनुपात पाँच है, उनकी आयु का जो टोटल है वो कितना है, चौवालीस है। इन दोनों का आप टोटल करना, देखिए छः और जो है पाँच है, इन दोनों का अगर आप टोटल करेंगे छः और पाँच का तो कितना हो जाएगा, ग्यारह। बस यही, ये देखिए, तो इसको क्या लिख देंगे, सिक्स बाई इलेवन, और उसको क्या लिख देंगे, फाइव बाई इलेवन, ठीक है, क्योंकि इन दोनों का टोटल है, यही यही है यहाँ पर देखिए रखा है। और फिर दोनों का टोटल है कितना, चौवालीस परसेंट, इस ग्यारह से इसको काट देंगे कितना आ जाएगा, ये चार, यहाँ पर आ जाएगा एक, तो ये ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो ये एक ही आयु आ जाती है। कौन सी आ रही है यहाँ पर, ये ध्यान में रखिए, ये आज की आ रही है एट प्रेजेंट की। क्या क्वेश्चन आपसे एट प्रेजेंट की पूछ रहा है? नहीं, वो तो आठ साल के बाद की कर रहा है। कब की बात कर रहा है वो?
यहाँ ध्यान दीजिए, आठ साल के बाद की क्या होगी ये आपको बताना है। तो आज वर्तमान की हमने कितनी निकाल ली है, वर्तमान की हमने निकाल ली है कितनी है, एक मिनट, वर्तमान की चौबीस है। अब चौबीस में आठ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, बत्तीस। तो बस आठ साल बाद एक ही कितनी हो जाएगी, बत्तीस। चलिए बी की वर्तमान आयु कैसे निकाली है, देखिए जब भैया हमको चुम्मालीस दोनों का टोटल पता है, ठीक है, और उसमें से हमको पता है कि भैया चौबीस तो किसकी एक ही है, तो बची हुई किसकी हो जाएगी, बी की। तो ये आपको फाइंड आउट भी नहीं करना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आठ साल बाद, तो बस उसमें फिर आठ जोड़ दो इसमें, तो ये देखिए ये बत्तीस इसलिए आ गया था, हमको वर्तमान की पता चली, उसमें हमने आठ को क्या करा, ऐड कर दिया। ये इसकी बीस थी, बीस में आठ जोड़ दिया बत्तीस, ठीक है। तो देखिए एक ही बत्तीस अनुपात अट्ठाईस। अब इसको क्या करा, काट दिया, किससे काट दिया, चार के पहाड़े से। तो आठ चार चार आठ चार बार चार चौक सोलह और सोलह दोनों बत्तीस, मतलब आठ बार आ जाएगा चार के पहाड़े में पढ़ेंगे तो, और सात चार बार सात बार में आ जाएगा, ठीक है, अट्ठाईस। तो आठ अनुपात सात। अब आप का ऑप्शन कौन सा ठीक होगा, आठ अनुपात डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन क्वेश्चन नोट कर लेना, उसके बाद ये इसका सॉल्यूशन है, वीडियो को रोक कर नोट कर लेना है। यहाँ पर रोक लीजिए वीडियो को, अब यहाँ पर रोक लीजिए, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। सार्थक शब्द बनाने के लिए निम्नलिखित अक्षरों को आपको सुलझाना है, फिर अक्षरों के सही अंक की स्थिति को बताना है। ये शब्द लिखा है, पहले तो ये जो लिखा है ना वर्ड, ये उल्टा सीधा लिखा है। अब आपको इस शब्द को पहचान के करेक्ट फाइंड आउट बनाना है कि क्या बन जाएगा, ठीक है। और फिर जो करेक्ट बन जाएगा उसका आपको ये नंबर दिए हुए हैं, वो आपका आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ वीडियो को रोक लीजिए, अब मैं सॉल्यूशन पे बात कर रहा हूँ। सार्थक शब्द बनाने के लिए निम्नलिखित अक्षरों को सुलझाना है आपको और सही अक्षरों को। तो देखिए जो मीनिंग को अगर आप देखेंगे तो ये जो मीनिंग स्पेलिंग बन जाएगी, जो स्पेलिंग बनेगी क्या बनेगी, अब इसको ध्यान से देखिए। सबसे पहले तो आपकी रेस्टोरेंट की मीनिंग बन जाएगी, और रेस्टोरेंट की मीनिंग कहाँ से स्टार्ट होती है, आर से। एक मिनट, यहाँ पर नहीं लिख पाएंगे, इसका सॉल्यूशन भी है वही सॉल्व करते हैं। देखिए ये रही रेस्टोरेंट की मीनिंग है। तो रेस्टोरेंट में सबसे पहले क्या आता है, आर आता है, फिर ई आता है। अब आपको क्या पूरी में स्पेलिंग याद होना चाहिए, पहले देख लो कितने में बन जा रहा है हमसे। क्या आर का सामने क्या आ जाएगा, तीन। तो चलिए देख लेते हैं तीन का ऑप्शन ही कौन सा है। ये देखिए तीन का ऑप्शन ही क्या है, ये देखिए ये थर्ड। तो यहाँ जो ऑप्शन हो जाएगा आपका बी हो जाएगा।
ये देखिए बिल्कुल रेस्टोरेंट, ठीक है, ये आपका बन जाता है। तो थ्री वन टू फोर अगर आप पूरी की पूरी स्पेलिंग बनाएंगे आप तो, तो ये आपसे बन जाएगा। अब आपको कौन से मैंने समझा दिया है, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं आगे आपसे अगले प्रश्न पर। अब आप सोच रहे होंगे सर दो आर दिए थे यहाँ, यहाँ भी आर था, यहाँ भी आर था, तो आपने पहले यही वाला आर क्यों लिया? अरे भैया छः वाला ऑप्शन है क्या कहीं? ये देखो आप, छः का कोई ऑप्शन है? देखो यहाँ भी एक दिया है, यहाँ भी एक दिया है, यहाँ तो नौ दिया है, तो भैया तीन, मतलब कि वो रेस्टोरेंट की मीनिंग में ये वाला आर लेना था। हम कुछ भी नहीं कर रहे, हम तो जैसा प्रश्न ने बोला उसके विकल्पों को देख रहे हैं। जब भी आपको कभी कोई सा क्वेश्चन नहीं आया तो आपको विकल्पों को भी देखना है, विकल्प भी हेल्प कर देते हैं आंसर फाइंड आउट करने में। दो आर थे, कन्फ्यूजन था, तो भैया ऑप्शन क्या दिया है? अब मान लीजिए ऑप्शन वो छः भी दे रखता, तीन भी दे रखता, तो आप क्या करते, आप देखते कि करेक्ट स्पेलिंग कहाँ पूरी की पूरी करेक्ट लिखी है, जो करेक्ट होती वो आपका ऑप्शन हो जाता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर बात कर लेते हैं हम। बत्तीस का ये है, ये तो बहुत सरल क्वेश्चन है, चलिए बात कर लेते हैं इस पर। बीस आएगा, दस आएगा, तीस आएगा, चालीस आएगा, ठीक है। कुछ नहीं, इस तरह का क्वेश्चन आया तो इसे आप बत्तीस लिखिए, उसके नीचे आठ आ जाएगा, इधर भाग का ये बराबर का चिन्ह लगाइए, अस्सी लिखिए, उसके नीचे मान लीजिए कुछ नहीं है तो हम क्या मान लेते हैं, बचपन से ही सीखा है, कुछ नहीं है तो एक्स मान लो, ठीक है। इसको यहाँ से काट दो तो कितना आ जाएगा, ये एक आ जाएगा और ये चार आ जाएगा, ठीक है। एक मिनट, अब ये जो एक्स है यहाँ पे इसका तो ये कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, और ये जो हो जाएगा आपका अस्सी हो जाएगा, ठीक है। ये एक्स इधर का इधर ही रह जाएगा और ये अस्सी के भाग में क्या चला जाएगा, चार, तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा बीस, ट्वेंटी। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, ए। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस पे। सॉल्यूशन है इसका, ये है ए, ए जिस प्रकार ये बत्तीस बाय फोर या आठ निकाला इन्होंने भी, उसी प्रकार ये देखिए उसको उससे भाग दे दिया, ठीक है, तो ये बीस आ गया। आप वीडियो को रोक कर भी नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस पे बात कर रहा हूँ। यदि एक कोड भाषा में, मतलब एक कोडिंग लैंग्वेज में पैटर्न को अगर ये लिखा जाता है N E R T T A P लिखा जाता है, तो उसी कोड में जो मेंशन वर्ड है उसको कैसा लिखोगे आप? कभी भी आपको इस तरह का क्वेश्चन है, इसको मैं सॉल्व करने का आपको पैटर्न बताता हूँ, ठीक है। इसको सबसे अच्छा पैटर्न क्या है, एक मिनट मैं यहीं लिखता हूँ, देखिए पी ए double T E R और एन, यही स्पेलिंग है इसकी, P A double T E R N, ठीक है। जो भी स्पेलिंग दे दे आपको तो वही उतार देना है। अब उसके नीचे सेम टू सेम उसको उतार लो पहले तो, एन आर, आपने सॉल्व कर लिया होगा, नहीं सॉल्व किया हो तो वीडियो को रोककर सॉल्व कर लेना आप, उसके बाद ये मैं सॉल्यूशन करा रहा हूँ आपको। अब ये देखिए सेम टू सेम आपने लिख दिया। अब आप क्या पाएंगे, जस्ट अपोजिट इन्होंने रिवर्स कर दिया है। क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया है। देखिए जो एन था लास्ट में, ये एन जो लास्ट में था, देखिए ये, ये कहाँ पर आ गया, फर्स्ट में आ गया। उसके बाद ये आर को देखिए आप, ये आ गया। उसके बाद ये टी को देखिए, ये टी आ गया है। उसके बाद ये टी, ये टी, तो ये टी, ये टी, फिर ए तो ये ए, और ये पी तो ये पी। समझ गए आप, जस्ट अपोजिट। तो बस आपको मेंशन का जस्ट अपोजिट देख लेना है। चलिए अब बात करते हैं मेंशन पे। तो देखिए अब हमको क्या करना है, अब हम उन्हें समझ ही गए हैं पैटर्न, तो हम एक साइड लिखते जाते हैं। देखिए ये एन लास्ट में है तो फर्स्ट पे एन आ जाएगा, फिर ओ आ जाएगा, फिर आई आ जाएगा, फिर टी आ जाएगा। N O I, N O I T, ये वाला सी ऑप्शन हो जाएगा, एन ओ आई टी. देखिए अभी भी N O I T, N O I T आया, ये भी, ये भी मिल रहा है, तो हम और आगे चले जाएंगे, फिर क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, फिर ई आ जाएगा, फिर एम आ जाएगा, N O I T N E M, ये पूरा बन गया। तो आपको देखते रहना है कि आंसर कहाँ तक आपका बन जाएगा। जहाँ आंसर बन जाए उसके आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं, अपने टाइम को बचाइए। क्वेश्चन छत्तीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे, ये पूरा पूरा सॉल्यूशन मैंने यहाँ पे बिल्कुल रखा है प्रॉपर। देखिए ये पैटर्न था, देखिए पी, तो ये देखिए ये पी, ये इन्होंने जस्ट अपोजिट लास्ट लास्ट लिया है, ठीक है। ये ए, तो ये देखिए इन्होंने जो लिया है डायरेक्ट लास्ट में ले जाके लिया, इस तरह से इन्होंने बनाते गए, ठीक है। आपको मैंने इजी मेथड में समझा दिया है। यहाँ पर मैंने जो टेक्निकलिटी के साथ बताया आपको, ताकि जो जिस पैटर्न में बनता है उस पैटर्न में ही आपको यहाँ बताया, वहाँ मैंने आपको अपनी लैंग्वेज में समझा दिया। वीडियो को रोककर सॉल्यूशन कर लेना। अब फिर फास्ट पढ़ेंगे हम। बच्चों में सीखी गई निसहायता का कारण है अध्ययन को गंभीरतापूर्वक न होने हेतु नैतिक निर्णय, इस व्यवहार को अर्जित कर लेना कि वे सफल नहीं हो सकते, कक्षा गतिविधियों के प्रति कठोर निर्णय, अपने अभिभावकों की अपेक्षा के साथ तालमेल न बना पाना। क्वेश्चन नंबर छत्तीस पे मैं आपसे बात कर रहा हूँ। क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे, ठीक है। बच्चों में सीखी गई निसहायता का क्या कारण है, ठीक है। बच्चों में सीखी गई निसहायता का क्या कारण है, एक मिनट आपको ऑप्शन दिखा दूँ। ये अब आपने सॉल्व कर लिए होंगे, सारे ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। चलिए तो मैं इसका उत्तर बता दूं, इस व्यवहार को अर्जित कर लेना कि वे सफल नहीं हो सकते, ठीक है। ये क्या बच्चों में सीखी गई निसहायता का कारण है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे बात कर रहे हैं हम, और सैंतीस पे, सैंतीस पे, थर्टी सेवन पे, शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ में एक अध्यापक को निम्नलिखित में से किस दायित्व को पूरा करना चाहिए? विद्यालय में नियमित रूप से समय पर उपस्थित होना चाहिए, पाठ्यक्रम का संचालन पूरा करना चाहिए, संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना चाहिए या उसको उपरोक्त सभी। क्या बोल रहा है जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम को ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए हमने पेडोगोजी मैंने आपको काफ़ी डिटेल में पढ़ाई है, अस्सी क्लासेस हैं, अगर आपने वो अस्सी वीडियो नहीं देखे हो तो देख लीजिए। और कल से फिर हमारी पेडोगोजी पर वापस से डिटेल क्लासेस आने लगेंगी। तो अस्सी क्लासेस हैं जिसमें एमसीक्यू और डिटेल दोनों हैं। तो आप मेरे वीडियो सेक्शन में जा सकते हैं, वहाँ आपको सारे वीडियो मिलेंगे। ठीक है, एमसीक्यू भी हो प्लस डिटेल वीडियो भी अकॉर्डिंग टू सिलेबस। शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ में एक अध्यापक को निम्नलिखित में से किस दायित्व को पूरा करना चाहिए? तो देखिए उनको जितने भी दायित्व हैं ये सभी पूरा करना चाहिए, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर। विद्यार्थियों के साथ संप्रेषण का क्या अर्थ होता है? उन्हें निर्देश देना, इंस्ट्रक्शन देना, विचारों का आदान प्रदान करना, उनसे प्रश्न करने को कहना, उन्हें अपने विचारों से अवगत कराना। विद्यार्थियों के साथ संप्रेषण मतलब किसके साथ कम्युनिकेशन कर रहे हैं आप? विद्यार्थियों के साथ। तो ये कैसा है? थर्टी एट पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। तो देखिए विचारों का आदान प्रदान। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर। निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? व्यवसायिक है, अनुभाविक है, भावनात्मक है, आध्यात्मिक है? किसकी बात कर रहा है? सीखने के क्षेत्र की बात कर रहा है। आपको क्या करना है? फाइंड आउट करना है सीखने का क्षेत्र क्या है। थर्टी नाइन पे बात कर रहा हूँ मैं। तो देखिए सीखने का क्षेत्र क्या है? अनुभाविक। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस पर। एक शिक्षक को व्याख्यान पर अधिक ध्यान देना चाहिए और और ज्ञान के लिए आधार मतलब बेस उपलब्ध कराना चाहिए। शिक्षार्थियों द्वारा दी गई त्रुटियों को एक भयंकर भूल के रूप में लेना चाहिए और प्रत्येक त्रुटि के लिए गंभीर टिप्पणी देना चाहिए। शिक्षार्थी कितनी बार गलती करने से बचता है, इसे सफलता के माप के रूप में लेना चाहिए। जब विद्यार्थी विचारों को संप्रेषित करने की कोशिश कर रहे हो तो उन्हें ठीक नहीं करना चाहिए। चलिए, एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? क्वेश्चन नंबर चालीस पे मैं बात कर रहा हूँ। क्वेश्चन आपने समझ लिया होगा, अब मैं इसका उत्तर बताने वाला हूँ। तो एक शिक्षक को जब विद्यार्थी विचारों को संप्रेषित करने की कोशिश कर रहे हो तो उन्हें ठीक नहीं करना चाहिए। ठीक है, एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? ये उसे करना चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस को आप इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे। मैं आपको प्रॉपर टाइम देता हूँ ताकि आप सॉल्व कर पाएँ, क्योंकि प्रैक्टिस सेट आप लोगों के लिए ही है। चलिए, मैं काफ़ी देर तक क्वेश्चन स्क्रीन पे रखता हूँ ताकि आप सॉल्व कर पाएँ। इंट्रोडक्शन ऑफ साइकोलॉजी नामक पुस्तक किसने लिखी है? डायूवी ने लिखी है, डायूवी ने लिखी है, हिलमैन ने लिखी है, स्किनर ने लिखी है, हिलगार्ड एवं अटकिसन ने लिखी है। इंट्रोडक्शन ऑफ साइकोलॉजी। ठीक है, I M P question mark कर लेना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन को आपसे पूछा जा सकता है, इसका सही उत्तर है हिलगार्ड व अटकिंसन ने। क्वेश्चन ये आप बिल्कुल ध्यान में रखिए, इसकी फिर प्राइस बढ़ जाएगा। पहले दो हज़ार था, अब डिस्काउंट खत्म हो चुका तो अब बढ़ के कितना हो चुका है, बाईस सौ पचास। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बयालीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। प्रतिभाशाली बालकों को क्या कहा जाता है? श्रेष्ठ बालक कहा जाता है, तीव्र सीखने वाले कहा जाता है, निपुण बालक कहा जाता है, या ये सभी? एकदम सरल क्वेश्चन। प्रतिभाशाली बालक को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर बयालीस पे बात कर रहा हूँ तो सही उत्तर है ये सभी। क्वेश्चन नंबर तिरयालीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। ये सहानुभूति में क्रियाशीलता होती है, वे कैसी होती है? सक्रिय होती है, निष्क्रिय होती है, सामूहिक होती है और व्यक्तित्व होती है। जिस सहानुभूति में क्रियाशीलता होती है उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर तिरयालीस पे बात कर रहा हूँ तो देखिए इसका जो सही उत्तर है वह है निष्क्रिय। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस पर। बालक को सामाजिक व्यवहार की शिक्षा दी जा सकती है वेशभूषा से, विभिन्न सामाजिक जो भी क्रियाएं होती है उससे, शारीरिक गतिविधियों से, पाठ्यक्रम से। बालक को सामाजिक व्यवहार की शिक्षा दी जाती है, मतलब जो समाज का व्यवहार है उसकी शिक्षा दी जाती है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे। वेशभूषा से, विभिन्न सामाजिक क्रियाओं से, शारीरिक गतियों से या पाठ्यक्रम से, किसी से सामाजिक व्यवहार की क्रिया दी जाती है। एक क्वेश्चन तो आपके लिए होमवर्क में रखना चाहिए ताकि थोड़ी आप पढ़ाई करें। ऐसे ही जनरली आजकल मुझसे जो बच्चे ज़्यादातर व्हाट्सएप पे मेरे पास जो क्वेश्चन आता है रिपीटेटिव क्वेश्चन, सर एग्जाम हो गया नहीं, तो आप इसे पढ़िए और फाइंड आउट करके जरूर बताइए, कमेंट करिएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, शिक्षण शास्त्र क्या है? देखिए आपको टाइम मिला है तो आप इस समय पढ़ लीजिए, बाद में एग्ज़ाम हो जाएगी तब फिर आपको दिक्कत आएगी, तो अभी आप अभी से थोड़ा थोड़ा पढ़ाई कीजिए, लेकिन पढ़ाई कंटिन्यू रखिए। शिक्षण शास्त्र क्या? तकनीक और विधियों का विज्ञान है, दार्शनिक विज्ञान है, मूल्यों का विज्ञान है, आदर्शवादिता का विज्ञान है। शिक्षण शास्त्र क्या है? पेडोगॉजी जो है क्वेश्चन नंबर 45 पे बात कर रहा हूँ तो देखिए ये तकनीकी एवं विधियों का विज्ञान है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि आपका सब्जेक्ट ही है पेडोगॉजी, तो ये बिल्कुल क्वेश्चन आपसे बनता है। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पर। शिक्षण शास्त्र को रचनात्मक शिक्षण शिक्षण शास्त्र का नाम किस विद्वान ने दिया है? सिल्वरमैन ने दिया है, टीवी नन ने दिया है, स्किनर ने दिया है, मॉन्टेसरी ने दिया है। क्वेश्चन नंबर 46 पे बात करूँ, शिक्षण शास्त्र को रचनात्मक शिक्षण शास्त्र किसने कहा है? क्वेश्चन 46, तो देखिए इसको रचनात्मक शिक्षण शास्त्र सिल्वरमैन ने कहा है, याद रखिएगा ये। क्वेश्चन नंबर 47 पे बात कर रहा हूँ मैं आपसे, ये बिल्कुल ध्यान में रखिएगा आप। क्वेश्चन नंबर 47, अध्यापक होते हैं, जन्मजात होते हैं, प्रशिक्षण होता है, ए और बी दोनों होते हैं, वातावरण द्वारा जो अध्यापक होता है। 47 पे बात कर रहा हूँ तो देखिए जन्मजात भी होता है, प्रशिक्षण द्वारा भी होता है, तो ऑप्शन सी करेक्ट। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पर।
शिक्षण शास्त्र शैक्षिक प्रक्रिया का है, यंत्रीकरण है, वैज्ञानिकरण है, ए और बी दोनों है, सामाजिकरण है। क्वेश्चन नंबर आपसे अड़तालीस पे बात कर रहा हूँ, जो शिक्षण शास्त्र पेडोगॉजी है वो शैक्षिक प्रक्रिया का है, क्या है? क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, तो देखिए यंत्रीकरण और वैज्ञानिकरण दोनों है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन पर। शिक्षण शास्त्र द्वारा संभव होता है। पेडोगॉजी से क्या संभव हुआ है? ज्ञान का संचय होता है, ज्ञान का संचार होता है, ज्ञान का विकास होता है, या ये सभी होता है? पेडोगॉजी द्वारा संभव है, शिक्षा जो शास्त्र है उसके द्वारा संभव है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन पे बात कर रहा हूँ, तो ज्ञान संचय भी होता है, उसका संचार भी होता है और ज्ञान का विकास भी होता है, तो डी ऑप्शन। लास्ट क्वेश्चन, शिक्षण शास्त्र है क्या है? एक आधुनिक विषय है, प्राचीन विषय है, ऐतिहासिक विषय है, धार्मिक विषय। इस क्वेश्चन को आप आईएमपी मार्क करेंगे, आपसे पूछा जा सकता है, इसको आप आईएमपी लगा लीजिए, ठीक है, आईएमपी क्वेश्चन है। चलिए, आपने अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ रहा हूँ, पेडोगॉजी पर, जीएस पे भी वीडियो ला रहा हूँ और साथ ही साथ आपके लिए प्रैक्टिस सेट में लाते रहता हूँ। जैसे ही प्रैक्टिस सेट की स्लाइड रेडी हो जाती है मैं आपके लिए लेकर आ जाता हूँ। तो आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कहीं कुछ डाउट हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight nine six two four two nine six five three. कहीं भी कुछ आपको कोई अपडेट भी मिलता है, कुछ भी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता है किसी भी तरह का, तो आप मुझे ज़रूर बताइए। Eight nine six two four two nine six five three मेरा व्हाट्सएप नंबर है। और साथ ही साथ अगर आप मुझसे कुछ पूछना भी चाहते हैं तो ये मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन पर कि भैया जो शिक्षण शास्त्र है, जो पेडोगॉजी है, वो कैसा विषय है? तो देखिए जो मेनली पेडोगॉजी है तो ये एक आधुनिक विषय है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तैयारी स्कूल को, इस पर भी हमारे वीडियो आएंगे, इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और ये मेरा नंबर है। तो बस thank you for watching Vijay Academy.